भाई बहन को देखते हैं, जिसमें लड़के का नाम डियो और लड़की का नाम एंड्रिया होता है। ये दोनों एक क्लब के अंदर हर जवान लड़की और लड़के की तरह लाइफ इंजॉय कर रही है। यहीं हम एंड्रिया को देखते हैं, जो हर नए लड़के के साथ अपने भाई के सामने ही चुमा चाटी करना शुरू कर देती हैं, और हर किसी के साथ गले पढ़ने लगती है, यह देखकर डियो के अंदर का भाई जाता है, और वो अपनी बहन एंड्रिया से इस बारे में बा करता, वो उसे बोलती है कि तू अपनी लाइफ इंज्वाइ कर और मैं अपनी लाइफ इंज्वाइ करूंगी और तू मुझे ज्यादा ग्यान मत दे, एंड्रिया डियो से बोलती है कि तू अब घर जा में आज रात इस लड़के के साथ अपनी हवस की प्यास अब दियो ये सारी बाते सुनकर चुपचाप घर आ जाता है, इसके बाद हम दियो का घर देखते हैं, जहां किसी तरह की पार्टी चल रही थी, दियो और एंड्रिया का घर देखकर हमें ये तो पता चल जाता है कि वो एक अमीर बाप की बिगडी हुई आुलादे हैं, फि इसके बाद उसके पिता उसके पास आते हैं, और उसे डाटने लगते हैं कि तुम अकेले ही क्यों आए हो तुम्हारी बेहन कहा है, ये सुनकर डियो का दिमाग खराब हो जाता है, और वो गुस्से में किचन में चला जाता है, जहां लैली और एणी नाम की दो मेड काम कर र जब दियो यहां पहचता है, तो देखता कि एंड्रिया बिना कपड़ों के नशे की हालत में उल्टी पड़ी हुई है, और इसके बाद दियो एंड्रिया को जैसे तैसे करके उठाता है, और घर लेकर आजाता है, इसके बाद हम सब को एक साथ लंच करते हुए देखते हैं, अब अवस्टेन जाने के बाद दियो और एंड्रिया एक दूसरे के ऊपर खाना फेक रहें थे, बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह, लेकिन इन दोनों की ये हरकत एलिस को बिल्कुल पसंद नहीं आती, इसके बाद एंड्रिया अपने रूम में जाके अपने डैड की बातो चाता है, फिर अगले दिन हम देखते हैं कि डियो अपने डैड के कहे अनुसार ओफिस जाता है, जहां अवस्टिन डियो को देख के काफी खुश होता है, और उसी दिन से वो डियो को फैक्टरी में भी आने को बोलता है, ताकि वो उनके बिजनेस को अच्छे से समझ सके, अब अवस्टिन डियो का मन काम में लगवाने के लिए उसे लालज देता है, और बोलते हैं कि अगर तुम मेरे साथ एक महीने अच्छे से मेरी फैक्टरी में काम करोगे तो मैं तुम्हें एक नई गारी दिलवा दूंगा और वहीं दूसरी तरफ हम एलिस को देखते हैं, तो तुमें भी उनके साथ उठना बैठना चाहिए ताकि तुम भी रिच लोगों की तरह दिख सको और तुम्हारा मन भी लगा रहे, जिसके बाद हम एलिस को उसी किटी पार्टी में देखते हैं, जहां एलिस को उन अमीर औरतों के बीच बैठ कर बिलकुल भी अच्छा न जहां वो अंदर से आईस्क्रीम लाने को बोलती है, लेकिन वहां एंड्रिया का एक डोस डियो को रोग के किचिन में खुद बर्फ लेने चला जाता है, और वो लड़का यहां मैड के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वहां डियो आ जाता है, जिस वज़े से डियो को काफी गुसा आता है, अब उसने डियो को इसलिए कुछ भी नहीं बताया, क्योंकि अगर वो उसे कुछ भी बताती तो शायद वो अपने डैड को भी इस बारे में बता देता, और उसके डैड एनिस को जॉब से निकाल देते, क्योंकि वो लड़का उसक प्राइवेट पार्ट को टच करता है और पप्कू को हिला कर अपनी सारी गर्मी निकाल देता है। फिर बाद में उसे अपनी गलती का पच्टावा भी होता है कि उसने अपनी बहन के साथ ही ऐसा करने का सोचा। इस वज़़ से वो रोने लगता है और उसे रोते देख लेली वहाँ पर आती है और उसे संभालते हुए बोलती की चलो तुम मेरे साथ बॉलिबॉल खेलो और इस वज़़़ से डियो कुछ ही देर में सब कुछ भूल जाता है। इसके बाद हम एलिस को देखते हैं जो मिस डीडो के प्लांट एक्जिबिशन में जाती है। इसके बच्चे का असली बाप कौन है लेकिन दिमाग पर काफी जोर देने के बाद भी इन तीन महारानियों को कुछ भी याद नहीं आता है कि कौन सा आदमी एंड्रिया की गुल्लक भर गया। जब डियो को एंड्रिया की इस हालत के बारे में जैसे ही पता चलता है तो वो उसके रूम में जाता है और उसके कपड़े उतार के उसे अच्छे से लिटा देता है और टपा टप करने लगता है। लेकिन इसी दौरान एंड्रिया को होश आ जाता है। हालां कि वो अभी भी नशे में ही थी इसलिए वो उसे चुप कराते हुए वापस हो जाती है। अगली सुबा डियो और एंड्रिया एक दूसरे से नजरे भी नहीं मिला पा रही थी और इसी तरह कई दिन बीटने के बाद, फाइनली एंड्रिया अपनी प्रेगनिंसी की बाद अपने डैड को बता ही देती है। और छे महीने के लिए पेरिस में रहने के लिए कहती है। कुछ दिनों बाद वो डियो को कॉल करती है और उसे बताती है कि मैं मयामी हूँ। फिर डियो को एंड्रिया की एक दोस से एंड्रिया के प्रेगनिंट होने की बाद पता चलती है, जिसे सुनकर डियो काफी शौक होता है। दूसरी तरफ एलिस अपने घर जाके अपनी और अवस्टिन की शादी के बारे में बताती है कि मैं अवस्टिन से पेरिस में शादी कर रही हूँ और इसलिए मैं चाकर भी आप में से किसी को नहीं बुला सकती। इसके बाद हम कुछ महीनों बाद का सीन देखते हैं, जहां अवस्टिन के घर एक पार्टी चल रही है और अब दियो भी अपने डैड का बिजनिस संभाल कर काफी कुछ सीख गया था।